So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वेयर is My train जो एप्लीकेशन होता है वो आप अपने सैमसंग के डिवाइस में डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, बट आपको सो होता है your device isn't compatible with this version. तो बेसिकली इसका रीज़न क्या है एंड इसका सॉल्यूशन क्या है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। जैसे कि आप हमारे डिवाइस में देख सकते हैं यहाँ पे सैमसंग के, यहाँ पे हमें इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है, बट आपको ये जो एरर आता है इसका एक ही रीज़न है कि आपके डिवाइस का जो वर्जन है वो काफ़ी ओल्ड हो चुका है। अब ओल्ड वर्जन की वजह से आपको यह प्रॉब्लम देखने को मिलती है। ठीक है, तो सिंपल सा इसका एक ही सॉल्यूशन है, आपको जाना है अपने सैमसंग डिवाइस की सेटिंग्स पे। ठीक है, देन आपको क्लिक करना होगा सॉफ्टवेयर अपडेट पे और सिंपल आपको अपने सैमसंग के डिवाइस को अपडेट करना होगा लेटेस्ट वर्जन में। ठीक है, जैसे आप लोग अपडेट करेंगे आपकी ये जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगी। अब इसमें काफ़ी लोगों का ये भी डाउट हो सकता है कि हमारे डिवाइस में तो अपडेट आना ही बंद हो चुके हैं तो हम क्या करें। तो उस सिचुएशन में आपको वेयर is My train का जो ओल्ड ए पी के होता है वो आप लोग डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.